राजस्थान की ब्यूरोक्रेसी क्या अब congress के निशाने पर आ चुकी है? पूर्ववर्ती congress सरकार में जिस तरह से BJP ब्यूरोक्रेसी को लेकर हमलावर थी, ठीक उसी तर्ज पर अब congress अफसरशाही को लेकर BJP से सवाल पूछ रही है। पूर्व कैबिनेट मंत्री Pratapsingh Khachariyawas ने प्रदेश के वित्त सचिव अखिल अरोड़ा को लेकर बड़ा बयान दिया। वो बोले कि जिस अखिल अरोड़ा पर किरोड़ीलाल मीणा ने बहुत बड़े-बड़े आरोप लगाए थे, उसे सरकार ने खजाने की चाबी कैसे सौंप रखी है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. राजस्थान में पिछले कुछ समय से सियासी बयानबाजी के सेंटर में ब्यूरोक्रेसी भी शामिल हो चुकी है। शुक्रवार को पूर्व कैबिनेट मंत्री और congress नेता Pratapsingh Khachariyawas ने राजस्थान के एक आईएएस अफसर को लेकर BJP सरकार पर हमला बोला। खाचरियावास बोले, पूर्ववर्ती congress सरकार में BJP लगातार जिन अफसरों को भ्रष्ट बताती रही थी, अब वो मौजूदा सरकार में सबसे अहम मकामों को चला रहे हैं। राजस्थान के वित्त सचिव अखिल अरोड़ा पर किरोड़ीलाल मीणा ने बहुत बड़े-बड़े चार्ज लगाए थे। राजस्थान के मुख्यमंत्री बता दें कि यदि सारे अधिकारी यदि गलत थे और congress के समय भ्रष्टाचार हुआ था तो आज से सारे अधिकारी राज्य के खजाने की चाबी लेकर कैसे बैठे। हालांकि भजनलाल सरकार इससे पहले भी अफसरशाही को लेकर congress और खुद अपनी पार्टी के नेताओं के निशाने पर आ चुकी है। पिछले दिनों पूर्व सीएम ashokgehlot ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर भजनलाल सरकार को घेरते हुए अफसरों के ट्रांसफर को लेकर निशाना बनाया था। गहलोत ने कहा था कि आज भी सरकार चलाने वाले प्रमुख पदों पर हमारी सरकार के दौरान लगाए गए अधिकारी काबिज हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि हमारी सरकार ने जो नियुक्तियां की थी वो पूरी तरह उचित थी। इससे पहले भी ashokgehlot प्रदेश के मुख्य सचिव को सुपर सीएम बताने वाला बयान दे चुके हैं। हाल ही में खत्म हुए बजट सत्र में नेता प्रतिपक्ष tikaramjully ने भी BJP पर तंज कसा था कि BJP का बजट भी पिछली congress सरकार के अफसरों की टीम ने बनाया है। वहीं भाजपा के नेता देवसिंह भाटी भी इससे पहले अफसरशाही के हावी होने पर सवाल उठा चुके हैं। भाटी पिछले दिनों बोले थे कि अफसरशाही हावी है, नेता और विधायक मुख्य सचिव के यहाँ लाइन लगाकर खड़े रहते हैं, ब्यूरोक्रेसी हावी होने से नुकसान हुआ है, इसमें बदलाव लाया जाना चाहिए। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।